Hello guys, spbakshivocab का ये चौथा वीडियो है। तो मैंने पिछले वीडियो में ये दिया था वर्ड कमेंट करने के लिए, और आज हम सबसे पहले इसी को discuss करेंगे, एब्सकॉन्ड, जो कि एक वर्ब है और जिसका मतलब होता है भाग जाना। और ये खासकर किसी कानून से बचने के लिए यूज़ किया जाता है, मतलब किसी कानून से बचने के लिए फ़रार हो जाना, बच निकलना। और इसके कुछ सिनोनिम्स हैं जैसे रन अवे एंड हाइड, मतलब किसी कानून से बचने के लिए भाग जाना या छिप जाना। और सबसे बेस्ट example जो है वो है विजय माल्या, जो कि पूरा फंड लेकर फरार हो गए थे और इंडिया की जो है सरकार उनको ढूंढती ही रह गई और उसके बाद वो आज तक उनका अता पता नहीं है। तो इसके लिए बेस्ट example इसीलिए माना जाता है क्योंकि वो फंड लेकर फरार हो गए थे और कानून से बचने के लिए वो फरार हुए थे, क्योंकि वो बैंक करप्ट हो चुके थे, उनके पास एक रुपया भी नहीं था और वो सरकार के बहुत सारे पैसा जब्त कर चुके थे। और इसी के साथ गाइज, अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर करिए दोस्तों के साथ। ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, आपके सभी exams में काम आने वाला है, जिसमें भी englishvocabulary आती है, जैसे हुआ आपका यूपी टेट हुआ और जो है यस टेट हुआ, TGT, PGT, KVS, NVS और सारे exams में इंग्लिश आती है। तो बहुत बहुत 99% जो वोकैब होती है वो एसपी बख्शी से आती है। सो, अगला जो वर्ड है वो है अफ्रे। अफ्रे एक नाउन है जिसका मतलब होता है दंगा। और दंगा जैसे कि पता है आपको ये पब्लिक प्लेस में ही होता है। तो इसके सिनोनिम दो हैं, पब्लिक ड्रॉल और राइट्स। तो दो ही नहीं है गाइज, और सारे हैं, पर मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादा पढ़ने से बेहतर है कि हम जितना पढ़ें हमें उतना learn होना चाहिए। तो जैसा कि पता है आपको, हम example के साथ ही देखते हैं हर वर्ड। तो इसका जो example है, there was an affray in Delhi. आपको दिल्ली वाला दंगा याद होगा ना, तो उसी पे मैंने example लिया है। बिल्कुल जेन्युइन और रियल लाइफ पर आधारित मैंने सारे एग्जाम्पल्स लिए हैं ताकि आपके माइंड में बहुत आसानी से सेट हो जाए। और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर मेरे से कोई भी गलती हो जाती, क्योंकि मैं भी इंसान हूँ, तो आप प्लीज़ कमेंट में बताइए, मैं सुधार लाने की पूरी कोशिश करूँगी। और अगला वर्ड है एनिहिलेट, जो कि एक वर्ब है जिसका मतलब होता है उन्मूलन करना, नष्ट करना या सत्यानाश करना। एक तरह से कह सकते हैं जड़ से उखाड़ फेंकना, मतलब कोई चीज़ एकदम ख़त्म ही कर देना। इसके जो सिनोनिम्स हैं, डिस्ट्रॉय है, अटरली है, ओब्लिटरेट है।
आई थिंक ये ठीक से नहीं दिख रहा है, हम नेक्स्ट स्लाइड में इसको देख लेंगे, कोई बात नहीं, पर मैं बोलती जा रही हूँ कि इसके सिनोनिम्स कौन-कौन से हैं। और गाइज मैं फिर एक बार कहूँगी कि कोई मैटर नहीं करता कि हम कितना पढ़ रहे हैं, सबसे ज़्यादा मैटर ये करता है कि हमें याद कितना हो रहा है। इसलिए हम ज़्यादा सिनोनिम्स नहीं ले रहे हैं, दो चार ले रहे हैं जिससे हमें आसानी से याद हो जाए। और हम पूरी SP BAKSHI की सीरीज डिस्कस करेंगे, जितने भी वर्ड्स हैं, जितने इंपॉर्टेंट हैं, जो मैक्सिमम टाइम आते हैं। और इसी के साथ गाइज इससे एक नाउन बनता है जो कि है एनिहिलेशन, जिसका मतलब होता है उन्मूलन। तो उससे जो हमें नाउन बनेगी, जिसमें भी ऐसा मुझे लगेगा कि नाउन बनता है, एडजेक्टिव जो भी बनता है, तो मैं साथ में डिस्कस करती चलूँगी। और ये मैंने बता ही दिया कि एनिहिलेशन इससे बनेगा, जिसका मतलब होता है उन्मूलन। और नेक्स्ट है एम्पलीफाई, जो कि वर्ब है, जिसका मतलब होता है बढ़ाना, मतलब टू ऐड ऑन। कोई चीज़ किसी में आप और जोड़ते हो तो वो बढ़ता ही जाता है। इसके कुछ सिनोनिम्स हैं, जैसे इनलार्ज हुआ, ऐड हुआ, इंक्रीज हुआ, टू ऐड ऑन हुआ। तो हम ज़्यादा नहीं सिनोनिम्स ले रहे हैं, तीन इनफ है। और इसके example देख लेते हैं, मतलब सेंटेंस में यूज़ करके। प्लीज़ एम्पलीफाई द वोल्टेज। जैसे हमारे घरों में लाइट्स आती हैं तो उसमें वोल्टेज कम रहता है, तो हमारे पास एक होता है स्टेबलाइजर, हम उससे वोल्टेज को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, तो उसके लिए आप इसको यूज कर सकते हो। और नेक्स्ट है अमलगेट का मतलब होता है मतलब मिलाना, विलय करना, और यह एक वर्ब है। और ये ज़्यादातर किसके लिए यूज किया जाता है, किसी पदार्थ को आप मिला रहे हो, जैसे हम केमिस्ट्री में पढ़ते हैं, और किसी कंपनी को हम मिला रहे हैं, जैसे आजकल ऐसा अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है, दो बैंकों को मिला दिया जाता है, विजया बैंक को, बैंक ऑफ बड़ौदा एंड कितनी सारी बैंक एक दूसरे से विलय हो जाते हैं, तो उनके लिए यूज़ किया जाता है अमलगेट। और इसके सिनोनिम है कंबाइन, यूनाइट। और जो हम example भी उसी तरह से लेंगे, अमलगेट द टू स्कूल, मतलब दो स्कूल को मिलाना, दो स्कूल का विलय कर देना। जैसे कि अभी आपने देखा होगा जो प्राइमरी स्कूल है और जूनियर वालों को एक साथ में रखा गया है, मिला दिया, दोनों का विलय कर दिया गया है। सो, जितने भी एग्जाम्पल्स आपको मेरे वीडियोस में मिलेंगे वो आपको रियल लाइफ से बिल्कुल कनेक्टेड रहेंगे, आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि मतलब पता नहीं कहाँ से एग्जाम्पल्स आ गए हैं, आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा। सो, उससे एक नाउन बनता है अमलगेशन, जिसका मतलब होता है विलय। और जैसे कि मैंने बताया विलय किन चीज़ का हो सकता है, पदार्थों का, कंपनियों का, ज़्यादातर इनके लिए ही यूज किया जाता है। और नेक्स्ट है ये है अपीज। अपीज एक वर्ब है और इसका मतलब होता है संतुष्ट करना, तुष्ट करना, शांत करना और किसी को संतुष्टि देना। एंड ये सब आप वर्ड यूज़ कर सकते हो। एंड इसके सिनोनिम्स जो हैं जैसे पैसिफाई हो गया, टू काम हो गया, टू जो है डिक्रीज हो गया, मतलब इसी सेंस में होता कुछ, मतलब एकदम एग्जैक्ट नहीं बोल सकते, बट इसके सिनोनिम से कहीं ना कहीं काम चल जाएगा आपका। टू कॉम, सूद। और जो है इसको हम जो है अपने एक सेंटेंस में यूज़ करके देख लेते हैं जिससे हमारे दिमाग में बिल्कुल ये बैठ जाए। और गाइज अगर आ, हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो मतलब लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिएगा। एंड कुछ आपको ऐसा दिक्कत लगता है कि मतलब कुछ गलत है या गलत मैंने बोल दिया है तो आप प्लीज़ कमेंट में बताइएगा, हम सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे। तो हम example लेते हैं, अपीज your रथ। रथ का मतलब होता है गुस्सा, हमें एक नया वर्ड यहाँ पे मिल गया। और एक और बात, इससे एक नाउन बनता है अपीजमेंट, जिसका मतलब होता है तुष्टिकरण। तो गाइज हमें साथ साथ में जो भी नाउन्स और उसमें से कोई और वर्ड मिल रहा है, बन रहा है, तो हम उसको ज़रूर discuss करेंगे। और अगला है अप्राइज। अप्राइज का मतलब होता है टू नोटिफाई, टू इन्फॉर्म। ये एक वर्ब है, इसे पता ही चल गया होगा कि किसी को इन्फॉर्म करना मतलब सूचित करना, सूचना देना, किसी को जानकारी देना, किसी को बताना, इतने सारे वर्ड इसके लिए यूज किए जा सकते हैं। हम अगर सिनोनिम्स देखें तो जैसे हो गया to notify, to inform and to tell, to explain, ये सारे आप वर्ड यूज कर सकते हैं। एंड दो मैंने तो लिख ही दिया है और example ले लेते हैं। The minister was apprised of dangerous situation, मतलब जो मतलब मिनिस्टर को एक खतरनाक स्थिति के बारे में इन्फॉर्म किया गया, बताया गया। तो ये बिल्कुल भी आपको मतलब रियलाइज़ नहीं होगा कि मतलब examples को आपको याद करने में कोई भी ऐसे आप रिलेट कर पाओगे आपकी लाइफ से। तो हमें examples ऐसे ही सेट करने ही चाहिए कि जो हमारे लाइफ से वो रिलेटेड हो। ओके गाइज, एंड नेक्स्ट है आर्डुअस, जो कि एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है दुष्कर या कठिन। आ, ऐसे बोलते नहीं कि यार ये बहुत दुष्कर है, बहुत कठिन है, बहुत साहसी है, मतलब कोई एक ऐसी चीज़ जिसके लिए को मतलब हमें साहस की ज़रूरत पड़े, जो आम चीज़ ना हो। जैसे हार्ड, स्ट्रोनियस, और हम एक इसको example के साथ यूज़ कर लेते हैं आर्डुअस जर्नी। और आर्डुअस जर्नी काहे की होती है? केदारनाथ की और चार धाम की। तो आप इसके लिए यूज कर सकते हो arduous journey of Kedarnath, arduous journey of Char Dham. और जो है नेक्स्ट देख लेते हैं।
एप्रीहेंड, एप्रीहेंड एक वर्ब है जिसका दो मतलब होता है। पहला मीनिंग होता है गिरफ्तार करना यानी कि टू अरेस्ट, और दूसरा मीनिंग होता है टू अंडरस्टैंड मतलब समझना। तो ये दो सेंस में यूज होता है। तो गाइज अगर आपको ये शब्द मिलता है तो आप पहले ये देख लें, पूरा पूरा सेंटेंस पढ़ के आप उसका सेंस निकालने की कोशिश करें कि उसका क्या सेंस निकल रहा है, तो आप इसका मतलब निकालिए, क्योंकि दो मतलब इसका होता है, गिरफ्तार करना और समझना, मतलब टू अरेस्ट टू अंडरस्टैंड। और हम एक दोनों ही यूज़ करके देख लेते ताकि कन्फ्यूजन का कोई सवाल ही ना उठे। पहला है द थीफ वाज एप्रीहेंडेड, मतलब चोर जो है गिरफ्तार किया गया। और दूसरा है the police will apprehend the thief, मतलब चोर कौन है पुलिस समझ जाएगी। तो दोनों हमने यूज़ कर लिया ताकि हमें कन्फ्यूज़न बिल्कुल भी ना हो। एंड नेक्स्ट है और लास्ट है ये एमलियोरेट, और यह एक वर्ब है। इसका मतलब होता है स्थिति में सुधार करना, यानी कि टू इम्प्रूव द सिचुएशन, मतलब कोई स्थिति खराब हो उसमें सुधार लाना और उससे बेहतर बनाना, ये सब बोल सकते हैं। और एक हम सिनोनिम देख लेते हैं, टू इम्प्रूव द कंडीशन या सिचुएशन, किसी स्थिति में सुधार लाना। सो, आप इसको एक सेंटेंस में यूज कर सकते हो। Ameliorate your bad condition and या सिचुएशन आप लिख सकते हो। एंड नेक्स्ट है जो कि आपके लिए, आप प्लीज़ कमेंट में बताइएगा एडुलेशन मतलब क्या होता है, ये कौन सा पार्ट of speech है। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching, thanks so much.